नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel exam date with Guruji YouTube channel. आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार है, वीडियो को पहली बार देखना है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ साथ लेकिन को भी हम कर देना, इससे कि हमारी कोई भी नई वीडियो है तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए तो वीडियो को शुरू करते हैं। NEET यूजी तीसरी काउंसलिंग, दस्तावेजों में गड़बड़ी पर 2223 अभ्यर्थी बाहर, लिस्ट जारी। राज्य के मेडिकल डेंटल कॉलेजों की रिक्त 890 सीटों के लिए मांगी गईं प्राथमिकताएं। लखनऊ NEET यूजी की तीसरी काउंसलिंग में पंजीकरण कराने वाले 28,844 अभ्यर्थियों में 248 अभ्यर्थियों के दस्तावेजों में गड़बड़ी मिली है। साथ ही 1975 अभ्यर्थियों ने धरोहर राशि ही नहीं जमा की है, जिसके बाद सभी 2223 अभ्यर्थियों को काउंसलिंग से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। यह सूचियां चिकित्सा शिक्षा महानिदेशक द्वारा वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई हैं। राज्य के मेडिकल और डेंटल कॉलेजों की रिक्त 890 सीटों के लिए होने वाली तीसरी काउंसलिंग में अभ्यर्थियों से कॉलेज की प्राथमिकताएं मांगी गई हैं। 15 अक्टूबर तक प्राथमिकताएं देने के बाद 18 अक्टूबर को सीट आवंटन के परिणाम जारी किए जाएंगे। इसके लिए 23 अक्टूबर तक दाखिले की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। आयुष यूजी काउंसलिंग में 628 अभ्यर्थियों की अपग्रेड सूची जारी। आयुष यूजी की पहली काउंसलिंग में सीट आवंटन अपग्रेड सूची में शामिल 628 अभ्यर्थियों के दाखिले की प्रक्रिया सोमवार से शुरू हो जाएगी। निर्धारित समय में नए आवंटित कॉलेज में प्रवेश प्रक्रिया न पूरी करने पर सीट स्वतः निरस्त हो जाएगी। आयुष काउंसलिंग की जानकारी देते हुए होम्योपैथी निदेशक एवं नोडल अधिकारी डॉ अरविंद कुमार वर्मा ने बताया कि पहली सूची में छह सात तेस्टर दस तीन अभ्यर्थियों की सूची जारी की गई थी। दाखिले भी हो चुके हैं। बावजूद इसके आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक और यूनानी सरकारी कॉलेजों की सीटें रिक्त रह गई हैं। उक्त सीटों पर प्रवेश के लिए अपग्रेड सूची जारी कर दी गई है। अब तक कितने अभ्यर्थी काउंसलिंग से बाहर? DGME director general medical education Kinjal Singh के मुताबिक NEET 2024 की पहली काउंसलिंग में दस्तावेज में गड़बड़ी के कारण कुल 816 उम्मीदवारों को बाहर किया गया था। वहीं दूसरी काउंसलिंग के दौरान जब वेरिफिकेशन होने लगा तो उस समय दो उम्मीदवारों के दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट में गड़बड़ी पाई गई, जिसके कारण उन्हें भी काउंसलिंग से बाहर किया गया था। बताया कि NEET 2024 काउंसलिंग में पूरी पारदर्शिता रखी जा रही है। किसी भी तरह की कोई भी गड़बड़ी न हो, इसके लिए सारी चीजें ऑनलाइन हैं। पहली, दूसरी और तीसरी काउंसलिंग के दौरान जिन उम्मीदवारों को काउंसलिंग से बाहर किया गया है, उनके किसी न किसी दस्तावेज में गड़बड़ी पाई गई है।
आवाज़ दे।